अस्सलाम वालेकुम। दुनिया क्रिप्टो करेंसी से बहुत पैसे कमा रही है और यकीनन आपने बहुत सी वीडियोस में लोगों को ट्रेडिंग करते हुए और पैसे कमाते हुए देखा होगा और आपके दिल में भी ये ख्याल आता होगा कि हम भी ट्रेडिंग सीखें, ट्रेडिंग करें और ट्रेडिंग से पैसे कमाएं। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि किस तरह आप बाइनेंस एप्लीकेशन के ऊपर अपने घर में बैठ के अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए खुद फंड्स को डिपॉजिट कर सकते हैं, खुद डॉलर्स को बाय कर सकते हैं। बाइनेंस एक्सचेंज पे क्रिप्टो करेंसी की ट्रेडिंग डॉलर्स में होती है, उसके लिए जारी बात है आपका बाइनेंस एक्सचेंज पे डॉलर्स होना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल A to Z step by step सिखाऊंगा कि किस तरह आप डॉलर्स को खरीद सकते हैं। डॉलर्स को खरीदना, फंड्स को डिपॉजिट करना बहुत ही आसान, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। ज़रा सी गलती से आपके पैसे जो है वो ज़ाया हो सकते हैं, इसलिए वीडियो का कोई भी पार्ट, कोई भी स्टेप आपने स्किप नहीं करना ताकि कोई भी सेटिंग, कोई भी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। और अगर आपका बाइनेंस एप्लीकेशन पे अकाउंट क्रिएट नहीं हुआ तो आई बटन में मैं लिंक दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक ऐड कर दूंगा और इस वीडियो में मुकम्मल आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि पाकिस्तान में रह के आपने अकाउंट किस तरह क्रिएट करना है और किस तरह उसको 24 घंटे के अंदर अंदर वेरीफाई करवाना है। तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इस तरह की इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल फोन की स्क्रीन की तरफ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। तो यहाँ पे मैं आपको कंप्लीट गाइडलाइन देने वाला हूँ कि किस तरह आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए खुद बाइनेंस में डिपॉजिट कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि खुदारा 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 स्कैमर से बच के रहें, किसी को अपनी इन्वेस्टमेंट मत दें, क्रिप्टो करेंसी को खुद सीखें, खुद इन्वेस्ट करें, खुद डिपॉजिट करें और खुद ट्रेड करें। कभी भी किसी को भी इन्वेस्टमेंट मत दें। आजकल जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो स्कैम्स हो रहे हैं। हाँ, अगर आपको कोई सिग्नल ग्रुप चाहिए, अगर आपको किसी कॉइन की समझ नहीं आ रही कि हमें कौन सा कॉइन बाय करना चाहिए, एक टेक्निकल एनालिसिस करना नहीं आ रही, उसके लिए आप हेल्प आउट ले सकते हैं। उसके लिए आप मेरे मुझसे भी हेल्प आउट ले सकते हैं। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह एक ग्रुप मैंने बनाया हुआ है, प्रीमियम ग्रुप है, अभी रमज़ान में ऑफर चल रही है। अगर रमज़ान में आप लोग ग्रुप ज्वाइन करते हैं तो आपको पर मंथ हज़ार रुपये से ज्वाइन कर लिया जाएगा और रमज़ान के बाद जो है वो पर मंथ मेरे ग्रुप की जो फीस है वो पच्चीस सौ रुपये पर मंथ होगी। उसमें हम डेली बेसिस पर क्रिप्टो के सिग्नल्स प्रोवाइड करते हैं, जिसमें हम बताते हैं कि ये कॉइन है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो सिग्नल्स हैं वो हिट भी करते हैं। तो अगर आपको ट्रस्ट हो और अगर आप बेहतर समझें तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, किसी और ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, तो आपकी अपनी मर्जी है, क्योंकि ये कंसल्टेंसी में आ जाता है। लेकिन इन्वेस्टमेंट आपने किसी को नहीं दे, को नहीं देनी, क्योंकि मैं खुद भी कभी किसी से इन्वेस्टमेंट नहीं मांगता। तो चलिए चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले आपने अपनी बाइनेंस एप्लीकेशन को आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपने सीधा चले जाना है वॉलेट में। वॉलेट में जाने के बाद सबसे ऊपर आपको फंडिंग की ऑप्शन नज़र आ रही है। आपने फंडिंग की ऑप्शन में जाने के बाद नीचे आपको पी टू पी की ऑप्शन नज़र आ रही है, आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने से पहले आप ऊपर देख सकते हैं कि फंडिंग में मेरे पाँच डॉलर जो है वो पड़े हुए हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपने नेक्स्ट आपके सामने विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे देखें आपके सामने जो है वो डिफरेंट एक्सचेंजेस जो है वो शो हो जाएंगी। अगर किसी की ये इस तरह की लिस्ट ना आ रही हो तो सबसे ऊपर आप ऑप्शन देखें, यहाँ पे क्लिक करने पे आप इसको पी टू पी सेट कर लेना। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे डिफरेंट, अब मेरी चीज़ों बातों का ना आपने बड़े गौर से सुनना है, समझना है, और जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा ना उसको आपने समझना है। यहाँ पे ये देखें, यहाँ पे यहाँ पे डिफरेंट जो है वो ब्रोकर्स बैठे हुए हैं, ट्रेडर बैठे हुए हैं जो कि binance से वेरीफाइड हैं। अब यहाँ पे समझने वाली चीज़ ये है कि हर ट्रेडर के आगे आप ये देखें नीचे उसकी ट्रेड्स लिखी हुई हैं कि उसने अब तक कितनी ट्रेड की हैं और कंप्लीशन परसेंटेज भी लिखी हुई है। इसके अलावा डॉलर रेट तो आ ही रहा है, उसके नीचे ये देखिए उसका क्रिप्टो अमाउंट जो उसके पास पड़ा हुआ वो इतना है, और और लिमिट उसने बताई हुई है कि भाई मैं मिनिमम जो ना वो इतने में बिजनेस करूंगा कि आप मिनिमम मुझसे, अब ये देखें ये बंदा कह रहा है पचास हज़ार, नीचे वाला बंदा कह रहा है दो लाख, और इसी तरह सबसे ऊपर वाला बंदा कह रहा है बीस हज़ार, ठीक है ना। तो ये इस तरह की जो लिमिट्स है ना ये इन्होंने जो है वो सेट की होती हैं। तो आपने अपने पोर्टफोलियो, अपने इन्वेस्टमेंट के हिसाब से इनमें से वो ट्रेडर ढूंढ लेना है। अब जिस तरह मैं हूँ, मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए डिपॉजिट करना है। अब मैं जो है वो कम से कम रेट वाला बंदा ढूंढूंगा क्योंकि मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए जो है वो इसमें डिपॉजिट करना है। तो यहाँ पे ये देखें, ये एक ट्रेडर मुझे मिल गया है, इसका जो प्राइस रेंज मिनिमम है वो थ्री थाउजेंड आ रहा है। तो मैं इसको सिंपली आपने अपनी रेंज के मुताबिक आगे बाय पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप बाय पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे ऊपर आपने अपनी वो प्राइस लिख देनी है जिस प्राइस पे आप उस कॉइन को, सॉरी डॉलर्स को खरीदना चाहते हैं, और नीचे आपने पेमेंट मेथड सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। अब जितने भी ट्रेडर होंगे उन्होंने अपना पेमेंट मेथड भी दिया हुआ कि भाई ये हमारा पेमेंट मेथड है, हमने सिर्फ इसी में जो है वो हमें पेमेंट चाहिए। अगर आपको पेमेंट मेथड के अलावा जो पेमेंट मेथड यहाँ पे ऐड है इसके अलावा अगर आपको मैसेज करके ब्रोकर ये कहता है, ट्रेडर ये कहता है कि मुझे जी फ़लाँ जो है वो अकाउंट में या फ़लाँ वैलेट में पैसे भेज दो, तो आपने हरगिज़ हरगिज़ नहीं भेजने। यही वो गलतियाँ जो लोग करते हैं, यहाँ से ज़रा सी आपने गलती की नहीं, पैसे भेजे नहीं, वो बंदा आपके पैसे लेके जो है वो रफू चक्कर हो जाएगा। तो आपने जो उसने पेमेंट मेथड यहाँ पर ऐड किया होगा आपने सिर्फ उसी पर पैसे भेजने हैं। पेमेंट मेथड ऐड करने के बाद नीचे ये देखें आपको रिसीव क्वांटिटी की ऑप्शन नजर आ रही है कि इतनी अमाउंट में आपको इतने डॉलर मिलेंगे। तो सिंपली सिंपली क्या करना है, आपने बाय यूएसडीटी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही बाय यूएसडीटी पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट आप ये चेक कर सकते हैं कि सबसे ऊपर ये देखें मैसेज की ऑप्शन नजर आ रही है, इसके अंदर दो मैसेज लिखे हुए हैं। उस ट्रेडर की तरफ से आपको ऑटो मैसेज आ गया है, वो आपको सलाम कर रहा है और आपको बता रहा है कि भाईजान थर्ड पार्टी पेमेंट अलाउ नहीं है और अपना सी एन एस सी आपने लाजमी भेजना। तो सी एन एस सी भेजना ना भेजना वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। थर्ड पार्टी पेमेंट का क्या मतलब है? थर्ड पार्टी पेमेंट का मतलब यह है कि जिस नाम से आपका अकाउंट बना हुआ है आपने उसी अकाउंट नंबर से मुझे पेमेंट सेंड करनी है। जिस तरह मैं हूँ, मेरा नाम वासिफ रज़ा से मेरा अकाउंट बना हुआ है तो मैं वासिफ रज़ा के अकाउंट से ही उसको पेमेंट भेजूंगा। अगर मैं किसी और अकाउंट से उसको पेमेंट भेज भेज दूंगा तो मे बी कि वो मेरे साथ स्कैम कर दे, ठीक है, या मे बी कि उसके साथ भी स्कैम हो जाए, हम उसके साथ झूठ भी बोल दें कि जी हमने तो पेमेंट भेज दी है ये वो। और सबसे ऊपर आप ये देखें कि ऊपर टाइम चल रहा है, फोर चौदह मिनट कुछ सेकेंड हो चुके हैं। तो इस ऑर्डर का जो टाइम होता है वो पंद्रह मिनट होता है। जैसे ही आप ये ऑर्डर लगाएंगे तो पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपने उस बंदे को पेमेंट भेजनी है। अब आपने उस पेम, उस उस बंदे को जो है वो पेमेंट भेज देनी है। और पेमेंट भेजने से पहले आपने एक काम लाजमी करना है कि आपने इस ट्रेडर को यहाँ से मैसेज करना है, इसके सलाम का जवाब दें, इसको बताएं कि भाई मैं पेमेंट भेजने लगा हूँ, मुझे रिप्लाई करो।
जब तक ये बंदा आपको रिप्लाई नहीं करेगा आपने इसको पेमेंट नहीं भेजनी। उसकी रीज़न ये है कि ऊपर देखें आपको टाइम नज़र आ रहा है चौदह मिनट कुछ सेकंड हो गए हैं। ये बेसिकली ऑर्डर चौदह इसकी इसकी टाइम लिमिट पंद्रह मिनट होती है, तो पंद्रह मिनट के बाद ये ऑर्डर ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। ये नहीं करना कि आपने ऑर्डर बनाया, उसको पेमेंट भेज दी, वो बंदा आगे भला ऑफलाइन बैठा हो, उसको जो है वो पता ही ना हो कि जी मुझे किसी ने पेमेंट भेजी या नहीं भेजी। तो आपने यहाँ से उसको मैसेज लाजमी करना है। जब तक उसका रिप्लाई ना आए तब तक आपने पेमेंट नहीं भेजनी। रिप्लाई करने के बाद उसको भी होगा कि हाँ यार इस बंदे ने पंद्रह मिनट के अंदर अंदर पेमेंट भेजनी है और मैंने इसको डॉलर भेजनी है। तो जैसे ही वो बंदा आपको पंद्रह सॉरी रिप्लाई करता है तो उसके बाद आपने उसके अकाउंट में जो उसने ऐड किया होगा उस पर आपने पेमेंट सेंड कर देनी। पेमेंट सेंड करने के बाद आपने वेट नहीं करना, आपने फौरी बाइनेंस एप्लीकेशन के ऊपर आना है और यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन नज़र आ रही होगी ट्रांसफर्ड नोटिफाई सेलर की, आपने फौरी आके इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपने उस पेमेंट का जो आपने भेजी है उसकी रसीद आपने यहाँ पे अटैच कर देनी है। रसीद अटैच करने के बाद नीचे आपको ये ऑप्शन नज़र आ रही है, इसको आपने चेक मार्क कर देना है और इसको चेक मार्क करने के बाद आपने दोबारा ट्रांसफर नोटिफाई सेलर पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद उस ट्रेडर को, उस ब्रोकर को आपकी तरफ से एक नोटिफिकेशन चला जाएगा, मैसेज चला जाएगा कि भाई मैंने पेमेंट जो है वो सेंड कर दी है और आपका ये जो रिकॉर्ड है ये बाइनेंस एप्लीकेशन के अंदर भी आ जाएगा। आपका वो जो ब्रोकर है, जो ट्रेडर है जिससे आप डॉलर बाय करना चाह रहे हैं, वो आपकी जो पेमेंट है उसको वेरीफाई करेगा। पेमेंट को वेरीफाई करने के बाद 15 मिनट के अंदर अंदर जो आपके जो डॉलर जितने बने होंगे वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। जैसे ही डॉलर्स आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गए, आपने दोबारा से फंडिंग में आ जाना है। फंडिंग में या यहाँ पे आने के बाद आप ये चेक कर सकते हैं, इसको अब मैं मिनिमाइज़ करूँगा, अभी पाँच डॉलर है तो इसको जैसे मैं नीचे करूँगा तो आपके सामने ये देखें जो है ये पंद्रह डॉलर जो है वो मेरे हो गए हैं। अब ये फंडिंग में आ चुके हैं। तो ये सारा तरीका है टोटल फंड को डिपॉजिट करने का। आसान बहुत है लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। जो तीन चार बातें मैंने आपको बताई हैं उनका सिर्फ आपने ख्याल करना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। मैंने बहुत कोशिश की है कि मैं आसान लफ्ज़ों में समझाऊँ और मेरी कोशिश होती है कि यार ये वीडियो वो लोग भी देख रहे हैं जिनको क्रिप्टो करेंसी का बिल्कुल भी नहीं पता, जो पहली बार इस फील्ड में आए हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ कि मेरी वर्डिंग आसान हो ताकि हर किसी को जो है वो समझ आ जाए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, अगर अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये फिर मेरा हक बनता है। अगर नहीं अच्छी लगी तो कोई बात नहीं, स्किप कर दें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट किसी मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।